वेल्कम तू माई चैनल चलिए आज हम बनाते हैं मतर पनीर धाबे स्टाइव शुरू करते हैं मतर पनीर बनाने जिसके लिए हमने गैस को चाहा दिया है कर लिया है अब इसमें हम डालते हैं एक चमच बटर बटर है कि मेरे गरम हो जाएगी बटर में डाल देते हैं हम पनीर हमने घर का पनीर लिया है आप चाहे तो मार्केट से ले सकते हैं नहीं तो दूद का भी पनीर बना सकते हैं हम दो केजी दूद का पनीर बनाये थे लगभग ये 300 ग्राम प्यास पास बन के हुआ है तो धीमी आज में इस तरह हल्का पास मिर्टर फूप करें इसमें थोड़ा सा डाल दें आप नमाग श्वात करने तरह हल्का थोड़ा सा दाल दें मिर्टी पॉड़र इससे टेस्ट बहुत अच्छा आता है पनीर को हल्का भूँच लेतो अब इसको धीर धीर इस तरह से मिलाएं पनीर लेके हमारे पनीर हल्का भूँच उपिया इसको अब हम निकाल लेते हैं एक बॉल में पनीर को निकाल चुके हैं एक बॉल में अब हम पड़ाही के अंदर फे डालते हैं तेल थोड़ा सा हम तीन चार चमज के आप पास डाल रहा है अब इसमें डालेंगे दो छोटी चमज जीरा जीरा हमारी हलका चटक जाएगी चटक जाएगी तो हम दालेंगे इसमें देखे प्रें जीरा हलका हमारी चटक चुकी है थोड़ा इसको और चटक भी देखते हैं कश्तुरी मेती हलका हाथ से करस कर लिये हैं अब यह थोड़ा हम दरदरा पिसके ले लिये हैं अद्रक लसून मिर्चा का पेश इसको हलका तेल में आप भूंजे अद्रक लसून मिर्चा हाप इंक अद्रक खा आरच कण्या लसून तीन भडी मिर्च इसको हम कर दाल कर दर दर दुछ्त के ले लिये हैं अब इसमें हम डालते हैं ये बारिक कटीवी प्याज हम इसमें तीन प्याज बारिक काटे ले लिए हैं इसको हल्का बारिक ही काटे नहरे कलर तक आने तक भूंजे हलके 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 भीनी आज में तो नहरे कलर आने तक इसको आप कुछ करें प्याज अच्छी तरीके से कुखोच कर इसमें हम डालते हैं एक चमच हल्दी पॉडर, दो छोटी चमच भन्या पॉडर, एक चमच लाल कस्मिरी मीच, इसको फिर हम अच्छे से चलाएंगे. इसको चलाएं, हम ने तीन चोटी तमाटर, मिच्टी जारम पीस के ले लिए थे, आप चाहे तो इसको बारीक टाटके भी ले सकते हैं, बड़े साइज का हो तो दो डालें, अगर खोते साइज का हो तो आप तीन तमाटर डालें, तमाटर से भी इसका पेस्ट बहुत ज़गा ज्यादा आता है, और इसको मसाले से जब तक टेल ना छोड़े, तब तक इसको मसाले को अच्छे तरीके से फूट करें, भी बिले चलाते रहें, एक दो मिनेट के लिए पूँ, हलका मसाला को, एक से दो मिनेट के लिए धग देता हैं, ताकि हमारे मसाले अच्छे से हमारे मसाले से खोड़ रहा है, तेल अलग हो रहा है, अब इसमें हम डाल देते हैं, हमने यह हरी ताजी मटर लिए था, अब इसको हम डाल देते हैं, ताकि यह मसाला के साथ हलका घूच जाए, हलका यह मेजी मसाला भी कूख जोगा और मतर भी साथ में हूँ हो जाएगा, सर्वियों के मवसरम ऐसे भी बहुत काची मतर मिलती है, कभी इस तरह से आप बनाके देखें, वगष्बग, पानी इसने हम डाल रहे हैं थोड़ा सा पानी, तोड़ा ही साझ आवरे भी ताकि हमारी मटर थोड़ा साथ कुखो जाए इसको हम अच्छे से कुखो जाए इसको हम 2-3 मिनट के लिए भग देते हैं रचेट से 2-3 मिनाटना घर देते हैं । बीच लिट में इसको चेक करते रहेंगे। इसको हम चेक कर लेते हैं कितना कुट्टूँआ है हमारे। देखे इतना अच्छे तरीके से भूंग चुका है ये। लेकिन अभी इसको 2-4 मिनाट और इसको अच्छे से भूंगे लिए ताकि हमारा मस्ताला भी भूंगा जाए और मस्ताल भी देखे तें हमारी मस्ताले अच्छी तरीके से फूक हो चुका है अब इसमें होन खोरी से डालेंगे हम घर का मलाई या है कि आप चाहिए ते इसमें दही भी ढाल सकते हैं है लेकिन हम ऑनाई को ये अच्छी तरीके से ऐसी व्लाक्राज ग्ली दालने के बाद और अच्छी तरीके से चलाएं ताकि ये मलाई हटे कभी भी मलाई या जही डाले तो आप इसमें नमक बाद में डाले तो इसको अच्छे से हम अन्य मिलाएंगे देखे इसका कलर कितना अच्छा है कभी हम साधी या पार्टी में इस थाइप का मतर पनी ठाते हैं रिस्टूटेंट में या होटल में कभी इस तरीके से बना के आप देखें अब इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा पनीर मसाला और गरम मसाला हम दोनों मिक्स करके रखेंगे फिर इसको मच्छे से मिलाएंगे इसको 2-4 मिनट तम अच्छे से भूँचे कुक करेंगे अब इसमें हम स्वाद कानुसार नमक डाल देखे हैं आप अपने स्वाद कानुसार ही डालें इसको मच्छे से मिलाते हैं इसमें हम डालेंगे 2 कप पानी इसमें हम डाल देते हैं 2 कप पानी अब 5 मिनट तो को हम धर देंगे अच्छे से मिलालें इसमें जब उबाल आएगा फिर आपकों दिखाएंगे कि इतना अच्छा से उबाल आगिया है अब इसमें हम डालनेंगे पनीर, जो पनीर हम गूज के रख लिया थे, आप जिस तरह इसमें ग्रेवी रखना चाहते हैं, अपने अनुसार ग्रेवी रखे, देखे तें, कितना अच्छा हुआ है, मतर पनीर तयार हो चुका है, कितना अच्छे तरीके से, अब इसमें हम डाल देता है, फुड़ा सा, बारुत कटा हुआ धन्या पत्ता, अब इसमें, देखे फ्रेंस, इसको हम ग्यास को हम आप कर देते हैं, एक बाल में, देखे कितना अच्छा से हुआ है, देखे सकता है, कर देखे, इसका कलर कितना अच्छा आया है, इसको हम ठोसा गानिस कर लेते हैं, धन्या पत्ता से, आप इसको किसी चीज के साथ खाएं, रोटी, फ्राठा, नाम, राइस, अब आप, देखे फ्रेंट्स, हमारा मतर पनीर बन कर तयार हो चुका है, अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा, तो लाइक, सस्क्राइब, सेर करें, तब तक के लिए टेक क्या, फिर मिलेंगे एक नई रिसीबिक के साथ, बाई!